काफी लोग पूछ रहे थे कोड़ शिफ्टिंग के बारे में चली जानते हैं इसका बेसिक फंडा टिप नमबर वन सबसे पहले मिनिमूम कोड़ लेने हैं तीन नहीं, चार नहीं, बस दो कोड़ ठीक है टिप नमबर टू ऐसे कोड़ लेने हैं जो एक दूसरे के बहुत करीब हूँ जैसे जी मिजर एंड सीगेड नाइन यह सबसे बेसिक, मतलब जो कम से कम दूरी का कोड़ हो ठीक है, अब जी एंड सीगेड नाइन काफी कम दूरी की हैं जैसे ए एंड ए माइनर आपस में दूरी बहुत कम हैं दोनों कोड़ की पूरा फिंगर उठा उठा के रखेंगे तो वो शिफ्ट नहीं होगा दो ही कोड़ लेने हैं और वो कोड़ लेने हैं जो आपस में बहुत नजदीक हो एज़ेंपल हम ले रहे हैं E माइनर एंड A माइनर अब इसकी प्रैक्टिस ट्रमिंग के साथ नहीं करनी टिप नमबर 3 गिटार नहीं बजाना पहले गिटार को होड कीजिये और पहले उसकी शेप बनाएए muscle memory बनाईए पहले कैसे वो move कर रहे है जैसे 1 2 1 2 1 2 tip number 4 थोड़ी सी memory बनने के बाद muscle memory बनने के बाद आपने strumming पे नहीं जाना सबसे पहले metronome के साथ आईए like click लिजे 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ऐसे राइट टिप number 5 इतना करने के बाद आपका हाथ से चलने लग जाएगा and obvious भी बात है उसके बाद आप strumming रहे हैं 2 कोड़ी ठीक है 2 कोड़ी बढ़ने के बाद आप तीसरा जोड़ सकते हैं जैसे D major, G major उसके बाद आप level by level आगे बढ़ सकते हैं अब अब स्टार्टिंग में 2 कोड़ी और कम से कम फासला हो एक कोड़ी से दूसरे कोड़ का right hope help किया होगा यह वीडियो जैसे पासला हो आप